आज के इस वीडियो में हम आंजनेय के मुक्ति संघर्ष सर्ग को पढ़ेंगे। राम रावण युद्ध की तैयारियां शुरू है। समुद्र में पुल बांधा जा रहा है। कथा कुछ ऐसी है कि राम समुद्र के किनारे खड़े होकर तीन दिनों तक समुद्र से पार जाने का रास्ता मांग रहे थे। जब समुद्र ने विनती नहीं सुना तो अंततः भगवान राम को भी क्रोध आ गया और उन्होंने भाई लक्ष्मण से तीर धनुष लाने को कहा। समुद्र भयभीत होकर भगवान के सामने हाथ जोड़े खड़े हो गए और राम के चरणों में अपना समर्पण डालते हुए पानी पर मार्ग देने के लिए तैयार हो गए। पुल बंधने लगा। नल नील इस कार्य में दक्ष थे, लेकिन पुल बनाने के साधनों को जुटाने का कठिन काम हनुमान ने ही विशेष रूप से किया। सारे पत्थरों पर श्री राम नाम के अक्षर खोदकर वे पानी में डालने लगे और आश्चर्य की बात यह कि वे सभी पत्थर जल में तैरने लगे। यह विचार वास्तव में हनुमान की ही थी। जब सेतु बंध गया तो एक बार पुनः रावण के पास दूत भेजने की मंत्रणा हुई। भगवान राम ने ऐसा अंतिम बार युद्ध रोकने की चेष्टा के उद्देश्य से किया था और दूसरा क्षत्रिय धर्म के नाते दुश्मन को ललकार कर युद्ध करने की मंशा से किया था। लेकिन जिसका आधार ही अनाचार और अनीति की महल पर खड़ा हो, वह बिना संघर्ष के न्याय की बात नहीं सुनता। ऐसे में जो संघर्ष होता है उसे मात्र युद्ध की संज्ञा हम नहीं दे सकते। अतः लेखक ने इस संघर्ष को मुक्ति संघर्ष का नाम देकर सही निर्णय लिया है। इसी के साथ साथ लेखक ने राक्षसों की उत्पत्ति का भी एक विचारणीय तर्क दिया है। उसने कहा है कि राक्षसों का जन्म किसी माता के गर्भ से नहीं होता, बल्कि अत्याचारों अनाचारों की हद से होता है और यह किसी भी क्षण हो सकता है। यह युद्ध अपने आप में एक धर्म युद्ध ही था। वैसे लड़ना तो कोई नहीं चाहता, किंतु सत्य और न्याय की रक्षा के लिए यह धर्म युद्ध करना ही पड़ता है। इस मुक्ति संघर्ष में लक्ष्मण को शक्ति बाण लगा है। कुंभकर्ण मारे जा चुके हैं। मेघनाथ ने लक्ष्मण के शरीर को उठाकर ले भागने की जैसे ही चेष्टा की, हनुमान ने ठीक उसी समय उसकी छाती में ऐसा मुष्टिका प्रहार किया कि वह खून की उल्टियां करता हुआ भाग खड़ा हुआ। इस तरह राम की मर्यादा की रक्षा हनुमान ने ही की थी। पुनः शक्तिबाण का उपचार भी हनुमान के कारण ही संभव हो सका था। रावण से युद्ध करते समय राम लक्ष्मण को विष्णु के गरुड़ की तरह हनुमान ने अपनी पीठ पर चढ़ाकर युद्ध भूमि में घुमाया। स्वयं पवन ही जब रथ बन घुमाने चले आए तो उस विजय के संबंध में कहना ही क्या। अंततः रावण मारा गया, मुक्ति संघर्ष समाप्त हुआ। हनुमान की वीरता की कहानी उसी दिन से सृष्टि में अमर हो गई। इस तरह इनकी महिमा की गाथा अनंत है।